Teaching interpersonal skills explicitly कैसे है जी? स्टूडेंट्स को uh, जो मॉरल वैल्यूज़ इनिशियल हैं, मैं समझती हूँ कि उसके लिए जैसे टीचर्स और पेरेंट्स मॉडल हैं, तो कोई चीज़ बच्चे को आप देते हैं तो एक्सक्यूज़ मी, उसके बाद please keep it, please keep it and keep it safely. उसके बाद uh, आप को कोई चीज़ दी है तो आप आगे से thank you, sorry, और ये वो वाले कर्टसी वर्ड्स हैं जो बच्चे सीखते हैं आपके बिहेवियर की वजह से। और टीचर बाद में फिर वो कहते भी हैं कि वो कितना इनडिसेंट बॉय है या गर्ल है कि मैंने उसको फूड अपना शेयर किया और उसने आगे से मुझे thank you तक नहीं कहा। तो ये छोटी छोटी कर्टसी वर्ड्स जो हैं ये बच्चों को सिखाने के लिए आपको रोल मॉडल बनना चाहिए, पेरेंट्स को और टीचर्स को। और उसके बाद बच्चों के क्लास के अंदर से जो बहुत नीट एंड क्लीन बच्चा टाइम से आने वाला है, डेली का आप कह दें जी boy of the class, girl of the class, और उस बेस पे जो है उसको स्टेज पे या क्लास के सामने खड़ा करके उसके लिए क्लैपिंग करवाएं। Honestly speaking, students will follow your instructions and they will try to get the title of the boy of the day and the girl of the day. तो उसके लिए क्राइटेरिया टीचर ने सेट करना है कि वो बॉय ऑफ the day या गर्ल ऑफ the day किसको कह रही है। वो तीन बातें उसमें शेयर कर सकती है। एक तो यूनिफॉर्म नीट होने की वजह से, दूसरा क्लास में टाइम पे आने से, और दूसरा तीसरा होमवर्क बहुत अच्छा नीट करके लाने पे। ये तीन वो बेंचमार्क्स जो है वो डिसाइड करके बच्चों में बता दे कि जी अब हम देखते हैं कल जो है बॉय ऑफ the day या गर्ल ऑफ the day कौन होगी। ये ऐसी टोकन है, ऐसा मोटिवेशन है जिसके ऊपर बच्चे जो हैं, मैंने यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स को इसको फॉलो करते हुए देखा है कि जो सबसे नीट एंड क्लीन था उसको आप खड़ा करके उसके लिए डेली क्लैपिंग करवाई जाती थी, और जिसकी वजह से बच्चों के अंदर मोटिवेशन होती थी और उन्होंने अपने आप को ऐसा ऐसा इम्प्रूव करना शुरू कर दिया। तो इस तरह की स्किल्स जो हैं हम इस तरह से मॉडलिंग से और बच्चों को कुछ बेंचमार्क सेट करके उनमें क्रिएट कर सकते हैं। बॉडी लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज के टीचर की लाइकिंग डिसलाइकिंग उनको पता चल रही होती है, और बच्चे जो हैं उनको इस तरीके से भी आप डायरेक्टली वर्बली ना उनको इंस्ट्रक्शंस दें, लेकिन यूँ आप साइन लैंग्वेज सिंबल्स के साथ इस तरह ओके, लाइक, डिसलाइक, बच्चे ये सारे साइन जो हैं वो समझते हैं। तो बाज़ औक़ात आपकी बॉडी लैंग्वेज से भी बच्चे आपके गुस्से का और आपकी हैप्पीनेस का अंदाज़ा लगाते हैं। तो वर्बली बच्चों को डांटने या उनकी तारीफ़ करने के बजाय जब आप यूँ भी करती हैं और अप्रिशिएट करती हैं तब भी बच्चे जो हैं वो उन स्किल्स को फॉलो करना पसंद करते हैं कि टीचर इज़ सेइंग गुड। उसके बाद गेम्स हैं। गेम्स में जब रूल्स को बच्चे फॉलो करते हैं और उसमें उनको पता है कि वो जी अपनी मर्ज़ी से गेम नहीं खेल सकते, बल्कि हारने के बाद शेक हैंड करना है, अपनी हार को तस्लीम करना है, एग्रेसिवनेस नहीं दिखानी, और उसके बाद जो है गेम खेलते हुए भी आपने पुश नहीं करना, आपने किसी को गिराना नहीं है, और उसके बाद इकट्ठे बैठ के पानी जो है वो एक जगह पे बैठ पी रहे हैं, शेयर कर रहे हैं जो भी खा रहे हैं। और यकीन कीजिए जितना गेम्स डिसिप्लिन लेके आती हैं बच्चों में, शायद ही कोई चीज़ लेके आती हो। और बॉयज़ में चूँकि ज़्यादा एग्रेशन पाया जाता है तो बॉयज़ को गेम्स में ज़रूर इन्वॉल्व करना चाहिए। पहले आप देखिए कितने बड़े बड़े ग्राउंड स्कूल में होते थे, बच्चे भागते थे, दौड़ते थे, स्कूल से वापस आके थक जाते थे। अब एक छोटी छोटी कोठियों में स्कूल खुले हुए हैं, वहाँ पे ग्राउंड्स नहीं हैं, तो बच्चों की एग्जर्शन नहीं होती, जिसकी वजह से वो अपने जहन पे और जिस्म पे बोझ लेके घरों में आते हैं। और अगर घरों में भी आप उनको बाहर ले जाने का जो है वो नहीं लेके जाते, मौका देते हैं, तो फिर उसके बाद बच्चों ने आपको तंग ही करना है, उनके अंदर बिहेवियरल इश्यूज़ ज़्यादा आएंगे। इसी तरह से रोल प्लेज और रीडिंग स्टोरीज़ हैं। रोल प्ले का मतलब ये है कोई ऐसी स्टोरी जिसमें एक बच्चा बड़ा अच्छा था, बड़ा वेल बिहेव था, उसकी एक स्टोरी को आप प्ले करें, दो कैरेक्टर्स आप बनाएं, आप कहें कि जी इसमें ये कैरेक्टर्स हैं, ये हमारे सामने प्रेजेंट करेंगे, रोल प्ले करेंगे। दो जो हैं वो कैरेक्टर्स, बाप और बेटा, जिनकी आपस में डिस्कशन हो रही होती है कि भाई तुमने ये गलत किया, तुमने अच्छा किया। तो इस तरह की चीज़ों से भी आप बच्चों में बिहेवियरल इनकन्सिस्टेंसीज जो हैं उनको रिमूव कर सकते हैं और बिहेवियरल कंडक्ट या बिहेवियरल और कंडक्ट जो उनके इश्यूज़ हैं वो दूर कर सकते हैं और अच्छा बिहेवियर जो है उसको इनिशिएट भी कर सकते हैं और उसके लिए उसको मोटिवेशन भी दे सकते हैं। ये वो स्ट्रैटेजीज़ हैं जो उनके अंदर Interpersonal Skills जो हैं उसको इनडायरेक्टली और डायरेक्टली जो है क्रिएट कर सकती हैं, डेवलप कर सकती हैं और बच्चे इसको बड़ी मोहब्बत के साथ सीखते हैं। बजाय ये कि आप सिर्फ किताब से उनको रूल्स सिखा दें या पढ़ा दें, बल्कि आप उनको इस तरह से थ्रू एक्टिंग और थ्रू स्टोरीज़ और थ्रू गेम्स और थ्रू वीडियोस, इस तरह से आप उनके बिहेवियर को कंट्रोल कर सकते हैं। और these are very efficient strategies to develop appropriate behavior among students.